पबुद्ध और बुद्ध सद्ध सार पबुद्ध और बुद्ध पबुद्ध का मतलब होता है पूरी तरह से जागा हुआ यानि अवेकन यानि एनलैटिट पाली के अंदर पबुद्ध श्रथ का मतलब है जो जागरित है, जागा हुआ है, अवेकन है और जो सब समझता है, उसको पबुद्ध बोलते हैं और जो बुद्ध है, बुद्ध का मतलब है बुद्ध का मतलब है, जिसको highest information है धमकी और वो उसको सिद्ध कर चुका है सफल कर चुका है बुद्ध का मतलब है कि अगर कोई धमको सिद्ध कर चुका है तो वो बुद्ध हो जाता है और पबुद्ध का मतलब है जागरेत जागा हुआ अवेकंग डॉक्टर अमबेटकर ने भारत को बुद्धिष्ट भारत बनाने की बात नहीं कही ना ही बुद्ध भारत बनाने की बात कही उन्होंने हमेशा भारत को प्रबुद्ध भारत बनाने की बात कही प्रबुद्ध का मतलब है कि हर व्यक्ति जागा हुआ क्योंकि डॉक्टरां मेटकर अची तरह से जानते कि बुद्ध और जो बुद्धिष्ट सब्द है ये बहुत बात के सब्द है जो पबुद्ध सब्द है ये सब्द पाली का बहुत पुराना है और भगवान बुद्ध ने सारे लोगों पबुद्ध बनाया किसी को भी बुद्धिष्ट या बुद्ध नहीं बनाया पबुद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो